अक्सर लोग छोटे-छोटे गलतियों से अपने स्मार्टफोन को एक बहुत बड़े प्रॉब्लम में डाल देते हैं, जैसे कि आज का ये वीडियो। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, यदि आपके पास Oppo का A seven, A nine, A thirty one handset है और वो लॉक हो गया है और आप उसे अनलॉक करना चाह रहे हैं, आपने बहुत ट्राई किया तब भी आप उसे अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं, तो ये वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा स्टेप के साथ देखेंगे तो आप अपने Oppo के लगे हुए लॉक को अनलॉक कर पाएंगे, वो भी बिना कंप्यूटर के हेल्प से, बिना किसी डाटा केबल के, बिना एफआरपी मारे हुए और बिना सर्विस सेंटर गए। बस आपके स्मार्टफोन में आपको लॉक यदि लगा हुआ है तो उसे अनलॉक आपका स्मार्टफोन से ही हो जाएगा, जो आपका स्मार्टफोन लॉक खुद लॉक है, जैसा कि ये। तो इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें, क्योंकि यदि आपने इस वीडियो को कहीं भी स्किप किया, कहीं भी हल्का भी बढ़ा के देखा, तो हो सकता है चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे आपके हैंडसेट को अनलॉक करने के। तो इसलिए पूरा देखें, पेशेंस के साथ देखें, बिना हड़बड़ी का देखें, क्योंकि ये एक ट्यूटोरियल वीडियो है जहां पे हम आपको कुछ नया सिखाएंगे। तो आज की ये वीडियो कंप्लीट हो आपकी होने वाली है Oppo के मोबाइल अनलॉकिंग के ऊपर, जहां आप इसे अनलॉक करना सीखेंगे, वो भी सर्विस सेंटर के मेथड से। जी हाँ, तो चलिए बिना देर किए, आपके समय को बिना बर्बाद किए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपको बता दूं, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं रिव्यू Revealed. तो चलिए बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड, आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपको लास्ट में ऐसा लगता है कि हमारी वीडियोज़ आपके लिए बहुत ही यूजफुल थी, आपको ये वीडियो पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हम बहुत ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। और यदि आपको पसंद नहीं भी आए तो आप इसे डिसलाइक कर सकते हैं और आप इसे उनके साथ शेयर कर सकते हैं जो कि स्मार्टफोन के मास्टर बनना चाहते हैं, या फिर जो, आ, मतलब आ, जो मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप है जिनकी, ताकि वो हमारे आने वाले नए नए ट्रिक के वीडियोज़ को फ्यूचर में भी देख पाएँ। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इस वीडियो में हम क्या ऐसा बताने वाले हैं जिससे आप Oppo के ए सेवन, ए नाइन और ए थर्टी वन हैंडसेट में लगे हुए लॉक को खोल पाएंगे। यदि आपके पास Oppo के इन फ़ोन्स के अलावा कोई और भी हैंडसेट हैं, जैसे ए सीरीज, एफ सीरीज या आपके रेनो के सीरीज, तो आप उसे भी इसी मेथड से अनलॉक कर पाएंगे, क्योंकि ये जो मेथड है ये मास्टर अनलॉकिंग मोड के थ्रू हम बताएंगे आपको। तो ये सारे Oppo के ऊपर काम करता है। हाँ, यदि आपके पास रियलमी का फ़ोन है, वीवो का फ़ोन है, वन प्लस है, Xiaomi है, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करके देखें। चांसेस 50-50 है कि बाकी कंपनियों के हैंडसेट भी खुल सकते हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है इस हैंडसेट में लगे हुए लॉक को ओपन करने के लिए।
यदि अभी तक आपने हमारे सब्सक्राइब के बटन को नहीं दबाया तो इसे भी दबा लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंचती रहे।
तो पहले तो आपको जो मेथड है वो बताऊं, उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आपको अपने स्मार्टफोन में कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है, वरना आपका स्मार्टफोन हमेशा के लिए ख़राब हो सकता है, डेड हो सकता है। तो पहली गलती तो ये है जो अक्सर आप आदमी अपने फ़ोन में करता है, कोई कम करता है तो कोई ज़्यादा करता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये इसका लॉकिंग इंटरफेस है जहाँ पे आपसे ये मांगा जाएगा जो आपने लॉक लगाया होगा। आपको याद नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन आपको यहाँ पे बार बार ट्राई नहीं करना है गलत गलत पासवर्ड। जैसे कि एक बार मैंने ट्राई किया, ये नहीं आपका ओपन हुआ, तो फिर से इसे ट्राई नहीं करना है, वरना यह हैंडसेट पहले कुछ सेकंडों के लिए, फिर कुछ मिनटों के लिए, फिर कुछ घंटों और दिनों के लिए परमानेंट लॉक हो जाएगा। और उसके बाद आपको जाना पड़ेगा सर्विस सेंटर। और आप जानते हैं सर्विस सेंटर गए, इसका मतलब है कि आपके अच्छे खासे पैसे भी खर्च हो जाएंगे और आपका डाटा भी लॉस हो जाएगा। तो अपने डाटा को बचाइए और पैसों को बचाइए और इस वीडियो को पूरा देखिए। आज का ये जो वीडियो में जो हम आपको मेथड बताएंगे उसके थ्रू आपका कोई डाटा भी लॉस नहीं होगा, कोई भी डाटा लॉस नहीं होगा। हाँ, जिस मेथड से हम आपको बताएंगे खोलने के लिए, उसके तुरंत एक घंटे के अंदर आपको नया पासवर्ड लगा लेना है। इस बात को याद रखिएगा, क्योंकि मैं भूल जाता हूँ बताने के लिए। तो चलिए आपको बताते हैं कि अब आपको कैसे अनलॉक करना है। आप इस लॉकिंग इंटरफेस में देख सकते हैं नीचे एक आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है जो है इमरजेंसी कॉल्स का, इसे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे एक नया पेज दिख रहा है जहाँ पे आपसे इमरजेंसी कॉल्स करने के लिए कहा जाता है। तो अब आपको यहाँ पे करना क्या है, एक कोड इंटर करना है, जो कोड है star hash eight double nine और हैश। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वरना आप इसे कॉपी पेन लेके कहीं लिख भी सकते हैं। ये आपको होल लाइफ काम आएगा। यदि आपके पास चाइनीज़ कोई भी हैंडसेट है जैसे Realme, Xiaomi, M I, Vivo, OnePlus, तो आपको ये कोड हमेशा काम आएगा। अभी हमने यहाँ पे हैश को क्लिक नहीं किया है, अब इसे भी क्लिक कर देते हैं। जैसे आपने क्लिक किया, आप देख सकते हैं हमारा इंजीनियर मोड एक्टिवेट हो गया है। और इसका आप नाम से समझ गए होंगे कि ये कोड बहुत ही काम की कोड है। इसके थ्रू कोई भी हैंडसेट में आप परिवर्तन कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, लेकिन ये एक बहुत ही खतरनाक ऑप्शन भी होता है, क्योंकि यदि आप इंजीनियर मोड के बारे में ज़्यादा नहीं जानेंगे तो ये यदि आपने इसमें कुछ भी छेड़छाड़ किया तो आपका स्मार्टफोन और ज़्यादा ख़राब हो सकता है। तो इससे अच्छा है कि आप इसे पूरा सही से देखें और सही से अप्लाई करें, जो मैं बताऊं बस उतना ही करें। यदि आपको इंजीनियर मोड के बारे में जानना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आने वाले दो तीन दिनों में एक इंजीनियर मोड पर स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं, जिसे जान करके आप अपने स्मार्टफोन के मास्टर बन सकते हैं। तो चलिए आपको करना क्या वो पहले बता देते हैं। आपको इन सारे ऑप्शनों में एक ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, उसे खोजना है। फिलहाल यहाँ नंबर फोर पे है, जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको इसे क्लिक करना होगा। तो चलिए मैनुअल टेस्ट को क्लिक करते हैं। अब आपका नया पेज आ जाएगा और इस पेज पे भी आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको यहाँ भी कुछ भी क्लिक नहीं करना है। सीधे आपको इस तरह से राइट स्वाइप करते हुए चले जाना है और आपको लास्ट वाला अदर वाला पेज पे पहुँच जाना है। जैसा कि हम यहाँ अदर वाले पेज पे पहुँच गए हैं। अब यहाँ भी आपको टोटल पाँच ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो सबसे मेजर ऑप्शन है वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। इसके लिए इसे अभी थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ एक सेकेंड लास्ट पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है डाटाबेस वर्सन। हो सकता है आपके फ़ोन में यहाँ पे मेन बोर्ड वर्सन भी लिखा है, दोनों एक ही है, नाम से कंफ्यूज नहीं होना है आपको, डाटाबेस वर्सन या फिर मेन बोर्ड वर्सन। इसे आप चेक करिए, जो आपका स्मार्टफोन लॉक है उसमें जो डाटाबेस वर्सन आपका लिखा है वो वर्सन और इस वर्सन को मिलाइए, यदि दोनों एक है तब तो आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। यदि इससे अलग है तो इसका मतलब है कि आपका जो वर्सन है वो आउटडेटेड है, उसे आपको पहले अपडेट करना होगा इसी वर्सन पे, तभी आप उसे आ, उसके हेल्प से अपने हैंडसेट को अनलॉक कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि हर एक Oppo के स्मार्टफोन का, रियलमी का, वीवो का, सबका डाटाबेस वर्सन या फिर मेन बोर्ड वर्सन अलग-अलग होता है और उसे सेम इसी नए वाले वर्सन में अपडेट करने का जो तरीका है, मेथड है, वो भी सबका अलग-अलग है। कम से कम 200 टाइप के होते हैं इसे चेंज करने के, तो सबका मैं यहाँ पे बताऊँगा तो वीडियो ना बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी, बहुत ज़्यादा, कम से कम एक से दो दिनों की बन जाएगी, तो उतने लंबी वीडियो को नहीं बनाते हैं। और ये आपको एक काम बताते हैं कि यदि आपका सेम ये है तब तो कोई बात नहीं, यदि इससे अलग है तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पहले, और दूसरे में आप अपने हैंडसेट का नाम, कंपनी का नाम और उसका वर्सन जो है यहाँ पे आपको बता रहा है वो आप हमें लिख के कमेंट करें। मैं या फिर हमारी टीम आपको विद इन वन मिनट एक रिप्लाई देंगे और उस रिप्लाई से आप सिर्फ एक मिनट में उसे अपडेट करके नए वाले वर्सन में आ जाएंगे, तब तो आपका अनलॉक हो जाएगा। फिलहाल हम ये मान के चलते हैं कि आपका वर्सन यही वाला है, तो आगे क्या करना है, आगे आपको इसे ही टोटल सेवन टाइम्स कंटिन्यूसली जल्दी जल्दी क्लिक करना है और उसे क्लिक करने के बाद आपको जल्दी से जो नंबर थ्री पे ऑप्शन है की स्टेटस, उसे आपको क्लिक करना है। यदि आपने ध्यान से सुना है तो अच्छी बात है। तो चलिए अब इस प्रोसेस को पूरा करते हैं। One two three four five six seven और की स्टेटस को क्लिक कर दिया। जैसे ही आपने की स्टेटस को क्लिक किया, आप देख सकते हैं हमारे सारे की पास हो चुके हैं। इसका मतलब आपका कोई भी key, pin, pattern, password, fingerprint, face lock, सारे आपके जो आपने लॉक लगाए थे वो सारे आपके अनलॉक हो चुके हैं, क्रैक हो चुके हैं। सिर्फ एक घंटों के लिए आपको इन एक घंटों में जल्दी से नया लॉक लगा लेना है। तो इसका मतलब आपके सारे लॉक यहाँ पे सारे की आपके पास हो चुके हैं। इवन कि आपका कोई गूगल का भी लॉक होगा, आपने लगाया होगा, इस बंदे ने लगाया हुआ था, तो यहाँ पे पास लिखा हुआ आ गया है। तो चलिए अब इसे चेक करते हैं कि क्या आपका स्मार्टफोन अनलॉक हुआ है या फिर नहीं हुआ। तो इसे चेक करने के लिए हम सीधे इसके होम बटन को दबाएंगे, बीच वाले को, तो मालूम चल जाएगा कि ये अनलॉक हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो, तो चलिए इसे भी क्लिक कर देते हैं और फ्रेंड देख सकते हैं आपका Oppo का स्मार्टफोन सक्सेसफुली अनलॉक हो चुका है, जैसा कि लाइव आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ। इसका मतलब है कि ये प्रोसेस सक्सेसफुली 100% अप्लाई हो रही है इस स्मार्टफोन में और इसे अनलॉक कर रही है। तो आपके भी स्मार्टफोन को ये अनलॉक करेगी। ट्राई एक बार ज़रूर करके देखिए। यदि कोई प्रॉब्लम हो रही है तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में बताइए कि आपके पास कौन सा कंपनी का कौन सा मॉडल है और उसका मेन बोर्ड वर्जन या फिर डाटाबेस डाटाबेस वर्जन क्या है, ताकि हम आपको जल्दी से रिप्लाई दें और उस रिप्लाई की हेल्प से आप उसे अनलॉक कर पाएंगे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में एक नई ट्रिक के साथ। तो इसी तरह से देखते रहिए रिव्यू Revealed.